प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देशों से आपूर्ति बढ़ने तथा दाम घटने से घरेलू बाजार में भी सोयाबीन एवं सोयामील की कीमतों में नरमी का माहौल देखा जा रहा है। सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश की विभिन्न मंडियों में तो सोयाबीन का मॉडल भाव घटकर न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से भी नीचे आ गया है। व्यापार विश्लेषकों का मानना है कि वैश्विक स्तर पर सोयामील का भाव जिस रफ्तार से घट रहा है, उसे देखते हुए लगता है कि जल्दी ही भारतीय सोयामील अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गैर प्रतिस्पर्धी हो सकता है, जिससे इसके शानदार निर्यात प्रदर्शन में बाधा उत्पन्न हो जाएगी। सोयाबीन एवं सोयामील के उत्पादकों को इससे नुकसान हो सकता है। Soyabean processors association of India, SOPA के कार्यकारी निदेशक का कहना है कि वैश्विक बाजार में घटती कीमतों को देखते हुए ऐसा लगता है कि भारतीय सोयामील विदेशी खरीदारों के लिए अनाकर्षक हो जाएगा और आगामी समय में इसका निर्यात प्रभावित होगा। आपूर्ति बढ़ने से सोयामील के वैश्विक बाजार मूल्य में लगभग 100 डॉलर प्रति टन की भारी गिरावट आ चुकी है। आगे इसमें कुछ और नरमी बनने की संभावना है। Solvent extractors association of India, C द्वारा संकलित आंकड़ों से पता चलता है कि चालू वित्त वर्ष के शुरुआती नौ महीनों में यानी अप्रैल दिसंबर 2023 के दौरान देश से सोया डीओसी का निर्यात उछलकर 12.10 लाख टन पर पहुंच गया, जो अप्रैल दिसंबर 2022 के कुल शिपमेंट 4.46 लाख टन से काफी अधिक है। हाल के महीनों में अर्जेंटीना से सोयामील के निर्यात शिपमेंट में काफी गिरावट आई है, क्योंकि वहां इसका स्टॉक सीमित है। इससे भारत को अपने उत्पाद का निर्यात बढ़ाने का अच्छा अवसर मिल गया। लेकिन अब भारतीय सोयामील का निर्यात ऑफर मूल्य अर्जेंटीना से करीब 30 से 35 डॉलर प्रति टन ऊपर पहुंच गया है। प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देशों से आपूर्ति बढ़ने तथा दाम घटने से घरेलू बाजार में भी सोयाबीन एवं सोयामील की कीमतों में नरमी का माहौल देखा जा रहा है। सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश की विभिन्न मंडियों में तो सोयाबीन का मॉडल भाव घटकर न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से भी नीचे आ गया है। व्यापार विश्लेषकों का मानना है कि वैश्विक स्तर पर सोयामील का भाव जिस रफ्तार से घट रहा है, उसे देखते हुए लगता है कि जल्दी ही भारतीय सोयामील अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गैर प्रतिस्पर्धी हो सकता है, जिससे इसके शानदार निर्यात प्रदर्शन में बाधा उत्पन्न हो जाएगी। सोयाबीन एवं सोयामील के उत्पादकों को इससे नुकसान हो सकता है। Soyabean processors association of India, SOPA के कार्यकारी निदेशक का कहना है कि वैश्विक बाजार में घटती कीमतों को देखते हुए ऐसा लगता है कि भारतीय सोयामील विदेशी खरीदारों के लिए अनाकर्षक हो जाएगा और आगामी समय में इसका निर्यात प्रभावित होगा। आपूर्ति बढ़ने से सोयामील के वैश्विक बाजार मूल्य में लगभग 100 डॉलर प्रति टन की भारी गिरावट आ चुकी है। आगे इसमें कुछ और नरमी बनने की संभावना है।
Solvent Extractors Association of India C द्वारा संकलित आंकड़ों से पता चलता है कि चालू वित्त वर्ष के शुरुआती नौ महीनों में यानी अप्रैल दिसंबर 2023 के दौरान देश से सोया डीओसी का निर्यात उछलकर 12.10 लाख टन पर पहुंच गया, जो अप्रैल दिसंबर 2022 के कुल शिपमेंट 4.46 लाख टन से काफ़ी अधिक है। हाल के महीनों में अर्जेंटीना से सोयामील के निर्यात शिपमेंट में काफ़ी गिरावट आई है, क्योंकि वहां इसका स्टॉक सीमित है। इससे भारत को अपने उत्पाद का निर्यात बढ़ाने का अच्छा अवसर मिल गया। लेकिन अब भारतीय सोयामील का निर्यात ऑफर मूल्य अर्जेंटीना से करीब 30 से 35 डॉलर प्रति टन ऊपर पहुंच गया है। चालू वर्ष के दौरान अर्जेंटीना में सोयाबीन के उत्पादन में शानदार बढ़ोतरी होने की उम्मीद है, जबकि ब्राजील में भी उत्पादन कुछ बढ़ने की संभावना है। इसके फलस्वरूप सोयामील के वैश्विक बाजार पर मनोवैज्ञानिक असर पड़ने लगा है। शिकागो एक्सचेंज में पिछले दिन सोयामील का भाव एक दशमलव दो छह प्रतिशत घटकर तीन सौ तिरपन दशमलव सात शून्य डॉलर प्रति टन पर आ गया। Bureau report, Market Times TV.